नमस्कार, ओम शांति। बातें हमारे काम की में आज फिर मैं आपका स्वागत करती हूँ। मित्रों, हमारे इस प्रोग्राम में पधारे हैं आज फिर ब्रह्मा कुमारी Poonam Behn जी, जो चंडीगढ़ से हैं। उनकी लौकिक पढ़ाई राजस्थान में पूरी हुई है और जो अलौकिक यानी कि जिसे हम कहते हैं ज्ञान, वो प्राप्त उन्हें बचपन से ही हुआ है 1983 में। तेईस वर्षों से वह समर्पित रूप से प्रजापिता brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में सेवाएं दे रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने सोशल और सिक्योरिटी विंग और एजुकेशन और यूथ विंग और साइंटिस्ट इंजीनियर विंग में भी वो सेवाएं, समाज सेवाएं देती आ रही हैं। एक बात और बताना चाहती हूँ, पिछले बारह वर्ष से वो चंडीगढ़ सेंट्रल जेल जेल में भी अभी तक वो सेवाएं दे रही हैं और उनसे बारे में जानने की कोशिश करेंगे। पहले उनका स्वागत करते हैं। बातें हमारे काम के में आपका बहुत बहुत स्वागत है बहन जी। जी आ, मैंने अभी आपका ये थोड़ा सा आ, परिचय पढ़ा, जैसे कि सोशल विंग, सिक्योरिटी विंग और एजुकेशन, यूथ और साइंटिस्ट इंजीनियर विंग, ये आपने एक साथ जो सेवाएं दी हैं और साथ में जो आप अपने सेंटर में रहते हैं या फिर जो चंडीगढ़ जो आपका सेंटर, ये अलग-अलग तरह से कैसे आपने एक साथ मैनेज किया?
असल में brahmakumaris में एक सिस्टर कंसर्न संस्था है Rajyoga education and research foundation, तो उसमें ये बीस विंग्स हैं।
जी। अच्छा।
उनमें हमने समाज को इन सब विंग्स के द्वारा कवर किया और पूरे समाज के हर छोटे से बड़े प्रभाग तक पहुंचते हैं। जैसे उसमें रूरल विंग है तो उसमें हम किसानों तक, समाज के बिल्कुल गांव तक भी जाते हैं हम, तो रूरल विंग भी है तो साइंटिस्ट इंजीनियर विंग भी है।
हम्म। जी। हम्म।
तो इस प्रकार से यहाँ पर संस्था के छोटे-छोटे सेंटर्स के द्वारा पहले सब वर्गों की सेवा होती है, फिर इनको माउंट आबू हेड हेडक्वार्टर है वहाँ तक लेकर आते हैं।
हम्म।
तो वो जब वहाँ आकर देखते हैं तो उन्हें सुचारू रूप से कैसे सेवाएं समाज की brahmakumaris द्वारा की जा रही हैं उनका पता लगता है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो उसमें ही ये सोशल विंग, एजुकेशन विंग, तो इसमें हम विद्यार्थीगण भी हों चाहे एजुकेशन डिपार्टमेंट के बड़े से बड़े अधिकारीगण हों, तो उन सब की सेवाएं करते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और इनके द्वारा हम समाज के वर्ग को कवर किया कि हम बच्चों को स्कूल में ही जाकर वैल्यू एजुकेशन देते हैं, कॉलेजेस में एनएसएस कैंप्स होते हैं उनमें उनको वैल्यू से अवगत कराते हैं, सोशल विंग है तो सोशल विंग के अंतर्गत हम समाज के विभिन्न वर्गों को कवर करते हुए उसी में हमने जेल में सेवाएं शुरू की और 12 वर्षों से हमारे वहाँ पर रेगुलर वो क्लासेस करने लगे हैं, तो उनके लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आया है।
जी। हम्म, हम्म। अलग हम्म, मैं आपसे हाँ हाँ। हम्म, तो आपने इसमें बताया है कि आप पिछले 12 वर्षों से जो आपका चंडीगढ़ में सेंट्रल जेल है, उसमें आप क्या परिचय देते हैं परमात्मा का या आत्मा का, किस तरह से उनको आप?
ये ज़रूरत आज हर इंसान की है।
जी।
वहाँ पर लोग बहुत टेंशन और बहुत अधिक डिप्रेशन में होते हैं, जो एक समाज से कटकर अलग जिनको बिठा दिया जाता है, वो भी समाज का हिस्सा है, परंतु वहाँ पहुँचने के बाद वो चाहे अनपढ़ हो या बहुत पढ़ा लिखा हो, वो चाहे आईएएस ऑफिसर हो, परंतु उनकी एक मानसिक दशा बहुत ऐसी विक्षिप्त हो जाती है कि उनको लगता है कि शायद मर जाएं, बहुत सुसाइडल टेंडेंसी पर आ जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ऐसे ऐसे केसेस हमने लिए हैं कि जिनको बिल्कुल धीरे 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 उन्हें आत्मा और परमात्मा का परिचय, मीन्स मेडिटेशन सिखाया, और जब उन्हें मेडिटेशन सिखाया तो इससे वो प्रेरित होकर उन्होंने अपना पूरा लाइफस्टाइल चेंज कर लिया।
अच्छा।
और वहाँ रहकर भी जिनको लाइफ टाइम कारागार में है तो उनके लिए भी इतना बेनिफिशियल रहा कि उनकी चार पाँच साल के अंदर बेल हो गई और अब वो समाज में रहकर इस लाइफस्टाइल के साथ जीवन जी रहे हैं और बहुत अच्छा जीवन व्यतीत कर रहे हैं।
जी। जी।
अमृत वेले से लेकर उनका लाइफस्टाइल बहुत अच्छा हो गया है।
मतलब कहाँ वो एक अलग तरह सा जीवन था और आपके ये माध्यम के द्वारा, ज्ञान के माध्यम के द्वारा उन्होंने अपना जीवन पूरा ही परिवर्तित कर दिया।
हम्म। उनके अंदर की क्या हिंसा परिवर्तन होगी, हिंसा को अहिंसा में परिवर्तन किया, बदला लेने की भावना को परिवर्तन किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब ये परिवर्तन आ गया तो उनको अपने आप में एक बहुत बड़ा चेंज, एक बहुत बड़ी स्वतंत्रता फील हुई कि हम बंधे पड़े थे अपने वैर, द्वेष, नफरत के अंदर, और जिस दिन से उन्होंने उस चीज़ को माफ़ किया और अपने आप को फ्री किया, मन बुद्धि को, उस दिन से उस ज्ञान को समझा और अपने लाइफ में एक नया चेंज, एक नई खुशी को उन्होंने खुद पाया।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, तो आपने इसमें एक चीज़ और बताई थी कि अ, जैसे आप 1983 में आपने जो आपको ये ज्ञान प्राप्त हुआ, आज दिन तक आप एक ही तरह से सेवाएं देते आ रहे हैं, या जैसे आपने ये सेंट्रल जेल के बारे में बताया तो आप अलग-अलग तरह से लोगों के साथ मिलते हैं, तो उस जीवन के हिसाब से और इस जीवन अभी बचपन से लेके सीढ़ियाँ तक चढ़ते आए हो, क्या अनुभव है, क्या एक्सपीरियंस आपके जीवन में लगता है कि हाँ मैंने ये चीज़ मुझे प्राप्त करनी थी, मैंने ये प्राप्त कर ली है?
असल में बचपन में हमारे माता पिता इस ज्ञान में आए, उनके साथ साथ हम भी आने लगे।
जी।
तो हमें पहले दिन से ही, फर्स्ट डे जैसे ही हमने brahmakumaris सेंटर देखा और वहाँ की बहनों को देखा, उनका लाइफस्टाइल, उनका पहनावा, सब कुछ इतना इम्प्रेसिव था कि फर्स्ट डे से मुझे वहाँ जाकर लगा जैसे मेरा घर है। और उसके पश्चात हम इस शिक्षाओं को अपने जीवन में लाए, स्कूल में, कॉलेज में, हॉस्टल लाइफ में हमें इतना बेनिफिट हुआ इन चीज़ों का कि उस ज्ञान के आधार पर लाइफ में सबसे पहली बात कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा, भय ख़त्म हो गया, चाहे वो मृत्यु का भय हो, अंधेरे का भय हो।
हम्म, अच्छा।
तो उस कारण से लाइफ में जब जब अकेले रहने का मौका मिला, अकेले सफ़र करना पड़ता था, एक अकेलापन ख़त्म हो गया।
हम्म,
या सबसे अच्छी बात समझ में आई कि परमात्मा हमारा साथी है। भगवान को हर रिलेशन में अपने साथ रखो। और उसकी इतनी सुंदर फीलिंग, एक इतनी सुंदर महसूसता थी कि आज तक कभी बोर नहीं हुए और कभी अकेले नहीं हुए।
जी। एक प्रश्न हमें आया हुआ है एक कि क्या हमको चिंतित होकर, मतलब चिंता करने के बाद किसी कोई ऐसी घटना विशेष या कोई ऐसा कार्य विशेष या कोई ऐसा व्यक्ति विशेष, उसके ऊपर चिंता करना हमारे लिए ज़रूरी है? अगर नहीं तो क्यों? क्योंकि चिंता के बिना तो हमारा कार्य हो ही नहीं सकता, क्योंकि व्यक्ति हमारे लिए विशेष हो सकता है, कोई कार्य हमारे लिए विशेष हो सकता है, कोई घटना हमारे पिछले जीवन में घट गई है, वो भी एक विशेष है। तो उसके बारे में आपका क्या कहना है?
घटनाएँ घट चुकी, तो आज उसके बारे में चिंता करके हम अपना प्रेजेंट क्यों ख़राब करें?
जी।
क्योंकि जिस वक्त घटना घटी हम चिंतित हुए, हम परेशान हुए थे, पर आज भी हम चिंतित और परेशान रहेंगे तो हमारा वो जो कल बीता, पास्ट अगर हमारा कुछ चिंताओं में गया तो हम प्रेजेंट क्यों चिंताओं में व्यर्थ गंवाएं? क्योंकि प्रेजेंट को हम पिल्लर मानते हैं, फ्यूचर का पिलर है, और अगर पिलर्स ही नहीं खड़े हुए और पिलर्स मजबूत नहीं है तो उस पर बिल्डिंग नहीं खड़ी हो सकती।
हम्म।
इसलिए हम चाहते हैं कि प्रेजेंट को बड़ा फ्री फील करें, प्रेजेंट को जिएं और खुशहाल तरीके से जीना सीखें। इसलिए चाहे वो व्यक्ति, चाहे घटना, कुछ भी बात है, परंतु उन सबसे विशेष है मेरी अपनी स्थिति। मैं अपनी स्थिति पर ध्यान दूं।
हम्म।
अगर मेरी स्थिति ठीक है तो मेरा ये सब कुछ ठीक होता जाएगा। उस एनवायरनमेंट को, व्यक्ति को, सबको ठीक कर लेंगे। अगर मेरी स्थिति ठीक नहीं है तो इन सब का अच्छा होना, विशेष होना हमारे लिए मायने नहीं रखेगा।
हम्म।
इसलिए हमने स्वयं अपनी स्थिति पर अटेंशन देना है।
अपनी स्थिति सिर्फ एक ही है, जैसे अभी कुछ समय पहले एक मुरली चली थी कि स्वमान में रहना है, एक अपनी स्थिति बनानी है। अभी 19 की जो मुरली, अव्यक्त बाप दादा की जो मुरली हुई थी, उसमें भी बाबा ने यही बोलता है कि एक स्वमान स्थित रखना है, लेकिन स्वमान भी समय समय के हिसाब से चेंज हो जाता है।
होता है, क्योंकि स्वमान को चेंज करना ही चाहिए, अर्थात जैसा समय है वैसी स्थिति बनाइए।
हम्म।
अब आप अमृत वेले से लेकर रात तक एक ही स्थान, एक ही व्यक्ति के साथ तो नहीं रह रहे।
नहीं
व्यक्ति परिवर्तन होंगे तो उनके स्वभाव संस्कार भी परिवर्तन होंगे।
हम्म।
अलग अलग व्यक्तियों के साथ हमारे अलग अलग स्वमान जागृत रहते हैं। कहीं कहीं कोई ऐसा व्यक्ति जो शायद आपका बहुत कहना मानने वाला, बहुत रिस्पेक्ट करने वाला, बहुत इज्जत रखता है, तो बहुत अच्छी बात है, तो आप उनके लिए एक पालना स्वरूप बने रहते हो।
जी। हम्म।
परंतु एक वो व्यक्ति जो आपका कहना नहीं मानता है, आपकी आज्ञाओं पे नहीं चलता है, तो उसके लिए एक पूर्वज स्वरूप याद रखना पड़ता है। हमें अपने स्वरूप को उस अनुसार, यानी अपना स्वमान, सेल्फ एस्टीम ऐसा रखना है, तो स्वमान के अनुसार हम बात करेंगे तो हमें क्षमा भाव आता है पूर्वजपन में।
हम्म। अच्छा।
हमें लगता है हम अनुभवी हैं, ये कोई नई बातें नहीं है। संसार के ड्रामा को स्मृति में रखते हुए हम उनको क्षमा करते जाते हैं, वहाँ क्षमा करना आसान हो जाता है।
हम्म। जिसे आपने अनुभव की बात की, आपने इस ज्ञान में क्या अनुभव प्राप्त किया?
इस ज्ञान में हमें बचपन से बहुत अच्छे अनुभव हुए। सर्वप्रथम हमने जब परमात्मा को समझा और ये समझा कि वो मेरा दोस्त है, वो मेरा पिता है, वो मेरी माँ है, हमने हर स्वरूप में उसको अपने साथ फील करना आरंभ कर दिया। क्योंकि बचपन से जब प्रेयर करते तो यही कहते थे ना, तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो। तो ये बातें सुनते तो थे, पर इस ज्ञान में आकर ही महसूसता आने लगी कि आत्मा की सच्ची माँ, सच्चा पिता, सच्चा दोस्त वही एक परमात्मा है, और उससे बातें करना।
हम्म।
इसीलिए कभी अकेलापन फील नहीं हुआ, कभी बोरियत नहीं होती। जब अकेले हों भगवान से बातें कर लेते थे।
हम्म।
बहुत जगह सेवाएं करने के लिए पूरे देश भर में जाना हुआ, कहीं नेपाल बॉर्डर पर, कभी कश्मीर में, कभी कहीं। तो उन सब जगह सेवाएं करने के लिए जब भी जाना, बहुत लंबा सफ़र होता था। कहीं कहीं बाय एयर गए, कहीं ट्रेन पर।
हम्म।
तो हमने देखा दो ढाई दिन के सफ़र में भी हमें कभी बोरियत नहीं हुई, और हमें ये लगा भी नहीं कि दो दिन से हम ट्रेन में बैठे हैं, क्योंकि उसके साथ साथ परमात्मा का दिया हुआ ज्ञान इतना काम आता है कि हमें लगता है तब तक यही बांटते चलो।
अच्छा।
तो इसीलिए ज्ञान देने का एक बहुत सुंदर हुनर परमात्मा ने पैदा किया।
हम्म।
तो इसके कारण भी धीरे धीरे अपने अंदर लाइफ का एक खुशहाल पहलू सदा सामने रहता है कि भगवान मेरे साथ है।
हम्म। जी।
वो एक बहुत क्लियर फीलिंग है। और बहुत तरह के ऐसी वर्स्ट सिचुएशंस में भी जब लगता है कि शायद अब शायद शरीर छूट जाएगा, ऐसी ऐसी परिस्थितियों में भी हमने उसको पाया कि वो साथ है, निश्चिंत भाव से बैठे रहे और परिस्थिति गुजर गई। तो परिस्थिति आई है तो चली जाएगी, पर मन की स्थिति को स्टेबल रखना है, वो इस ज्ञान से सीखा।
मन सही रहेगा तो जितनी भी परिस्थितियाँ आपके सामने आती है वो अपने आप ही सही होती जाती है। अच्छा, अगला प्रश्न मेरा ये है कि अभी भी हाल ही में मुरली में ये आया था कि योगी नहीं बनना है, मतलब योग लगाते हैं, योगी नहीं बनना है, योगी जीवन बनाना है।
जी।
क्या अर्थ है?
जीवन एक दो घंटे का नहीं होता।
जी।
जीवन मीन्स अपना लाइफ स्टाइल योगी स्टाइल बनाना है, क्योंकि योगी बन गए it means मैंने एक घंटा योग किया, मैंने दो घंटे या चार घंटे मेडिटेशन कर लिया, पर मेडिटेशन कुछ घंटों में गिनती करने की बात नहीं है।
हम्म।
योगी जीवन है, अर्थात जो सुख दुख हानि लाभ ये सब जीवन में आएंगे, और जब जब स्थितियां परिस्थितियां आती हैं उस समय स्टेबल रहना, उस समय भी खुश रहना। तो जब ये स्टाइल हमने जीवन में सीखा है तो वो योगी जीवन, क्योंकि योगी कभी डिस्टर्ब होता हुआ, योगी परेशान है, योगी उदास है, क्या वो योगी दिखेगा?
नहीं देखेगा।
तो इसीलिए योगी अर्थात खुशहाल, कि उसकी खुशी खत्म ना हो, परिस्थिति जो मर्जी हो, उन सब स्थिति और परिस्थितियों में अपने आप को स्टेबल भी रखना और खुश भी रखना, ये योगी जीवन है।
हम्म। हम्म। जी, अभी अ, एक बात और इसी में अ, मैं डालती हूँ कि बाबा ने कहा कि साधन और साधना, बाबा ने बोला साधन होगा तो तुम्हारी साधना नहीं हो पाएगी। जब मुझे जहाँ तक लगता है हमारे साधन ही नहीं होंगे तो हम साधना भी कैसे कर पाएंगे?
असल में साधन ज़रूरी है, ऐसा लगता है।
जी।
साधन अच्छी चीज़ है अगर उन्हें यूज़ किया जाए, मिसयूज़ ना करें।
हम्म।
आज मोबाइल है, आज कैमराज हैं, आज सब कुछ दुनिया में आज जो दिखाई दे रहा है, चाहे वो गाड़ी हो चाहे बंगला हो, ये साधन यूज़ करने के लिए मिले थे। हम साधनों को यूज़ करें, साधन हमें यूज़ ना करने लग जाएं, हम इनके अधीन ना हो जाएं, वो है योगी जीवन। योगी अर्थात डिटैच होकर जब तक ज़रूरत है यूज़ किया और फिर डिटैच, यानी अनासक्त भाव से उसे प्रयोग करना, तो वो साधना है।
हम्म।
ये सब साधन होते हुए भी अपनी साधना ना छूट जाए, साधना ना भूल जाए, या साधनों के अधीन होकर हम साधना को पीछे कर दें, सेकेंडरी कर दें, नहीं।
जी, जी।
प्राथमिकता हमारी साधना है, क्योंकि ये प्रैक्टिस हमारे मन की स्थिति को ऊंचा बनाती है, अंदर की स्थिरता बढ़ाती है, क्योंकि ये आज हैं कल नहीं होंगे।
हम्म। लेकिन कहीं-कहीं बाबा ने आ, ये कहा है कि साइलेंस और साइंस, तो साइंस को कभी-कभी बाबा फर्स्ट दे देता है, तो उसमें क्या करेंगे, साइलेंस पहले लेंगे या साइंस पहले लेंगे?
भगवान हमें ये समझाना चाहते हैं कि जैसा समय और जैसा अ, समाज चल रहा है उसमें आप इनसे पिछड़ भी नहीं जाओ, यूज़ भी करो। साइंस आज है, कल साइंस नहीं रहेगी, तो उस समय अपने आप को आप किस स्थिति में पाएंगे कि आज मोबाइल है, मोबाइल के आप इतना अधीन हो गए कि मोबाइल के बिना काम ही नहीं चलता जैसे, परंतु जिस दिन नेटवर्क फेल हो जाएंगे तब क्या करोगे?
हम्म। हाँ।
इसलिए बाबा ने कहा साइंस से ही साइलेंस ऊंची है और साइलेंस से ही ये साइंस निकली है।
ऊंची है। हम्म।
तो इसीलिए साइलेंस का प्रयोग इतना करें, यानी साइलेंस की एक आदत ऐसी पड़ जाए कि हम साइलेंस के द्वारा, जैसे साइंस के साधन क्या करते हैं, वो सिग्नल्स कैच करते हैं, चाहे वो सैटेलाइट से हो, चाहे हमारे आसपास के टावर्स हों, वहाँ सिग्नल ही नहीं है तो आप सोचिए वो साधन बेकार है उस दिन आपका।
हम्म। जी। बिल्कुल।
जिस दिन नेटवर्क फेल होता है ना, उस दिन ऐसे व्यक्ति को खालीपन लगता है कि आज क्योंकि मैं इसको यूज़ नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
बोर हो जाते हैं, खाली हो जाते हैं, या लगता हमारे काम अधूरे रह गए, हमारे काम पूरे नहीं होंगे। परंतु योगी अर्थात हमारे अंदर का नेटवर्क क्लियर कनेक्शन होना चाहिए। परमात्मा के साथ हमारा नेटवर्क इतना सही और क्लियर होता है कि ये सब नहीं है, उस दिन भी मेरा सुचारू रूप से काम चले। जैसे अभी कोरोना पीरियड, इन छः महीनों के अंदर कई व्यक्ति डिप्रेशन में चले गए बहुत, और कारण यही था क्योंकि वो साधनों के अधीन थे, ना वो साधन यूज़ कर पा रहे हैं या फिर जिस जिस चीज़ को उन्होंने अपना आधार बना रखा था, है ना, नौकरी होगी या अब ये सब कुछ में ना भी रहे, माना एक रूटीन चेंज हो जाए हमारा और जो जो प्राप्त हो रहा है वो ना हो, अचानक हट जाए, तब मेरी स्थिति क्या है।
हम्म, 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 हम्म।
इसीलिए योगी जीवन बनाना अति आवश्यक है, क्योंकि योगियों को हमने देखा है कि जो सब साधनों यानी प्रकृति को अपने कंट्रोल में रखते हैं। प्रकृति ये बाहर की नेचर भी, प्रकृति अपनी नेचर को भी कहते हैं। तो हमारी जो नेचर है वो भी हमारी तो प्रकृति है और ये हमारी रचना है।
हम्म। जी।
इट मीन्स हम क्रिएटर हैं इसके।
हम्म।
हम जैसा चाहे वैसी प्रकृति अपनी नेचर बन सकती है।
जी, जी।
तो अपने नेचर को अपने कंट्रोल में रखना, इसको सेल्फ कंट्रोल कहा जाता है।
हम्म।
तो मेडिटेशन की एक बहुत बड़ी खूबी है कि जो सेल्फ कंट्रोल सीख जाते हैं।
हम्म। अगला प्रश्न हमारा ये है, आ, एक आपके ही चंडीगढ़ के एक भाई हैं विवेक, उन्होंने मुझसे ये प्रश्न पूछा है कि क्या किसी दुर्घटना में अगर हम शरीर छोड़ देते हैं, दुर्घटना हुई उसमें शरीर छोड़ दिया, तो क्या वो आत्माएं भटकती हैं?
दुर्घटना भी हमारे जीवन का ही पार्ट थी, तो ज़रूरी नहीं है कि वो सब आत्माएं भटकती हों, ठीक है, क्योंकि आत्मा का ऑलरेडी कोई भी घटना होगी, शरीर कैसे ना कैसे छोड़ना है।
हम्म।
मैक्सिमम ऐसा होता है जो सुसाइड करने की कोशिश करते हैं, सुसाइडल टेंडेंसी वाले होते हैं, तो सुसाइड किया तो वो आत्मा को अभी उसका नया शरीर तैयार नहीं था, तब आत्मा भटकती है, जिसको कहते हैं भटकना, अर्थात उसको अभी नया शरीर नहीं मिलेगा क्योंकि उसने जानबूझ के शरीर छोड़ा है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
एक्सीडेंट होना उसने जानबूझ के नहीं छोड़ा शरीर, इसलिए वह आत्माएं भटकती नहीं है, उनको अगला शरीर मिल जाता है।
हम्म। मतलब कुछ समय के बाद होता है वो।
थोड़ी से समय लगता है और उसको अगला शरीर मिल जाता है।
हम्म। जी।
परंतु उनके लिए निश्चित है कि जैसे किसी को मकान अभी अलॉट हुआ नहीं और उसने अपना मकान ऑलरेडी छोड़ दिया, तो कहाँ सड़क पर रहेंगे? उसको भटकना कहते हैं कि अपना मकान भी छोड़ दिया और अगला अलॉट हुआ नहीं। तो इसी तरह से जो आत्मा शरीर छोड़ती है उसको नया मकान मिल गया होता है, अर्थात उसको नया गर्भ तैयार होता है, तब वो शरीर छोड़ती है। इसलिए भटकने की बात नहीं होती, लोग डरते ज़्यादा हैं, यानी ऐसी बातें, भ्रम ज़्यादा पाल रखे हैं लोगों ने।
एक मुरली में ये संदेश आया था कि परमात्मा ने कहा परमात्मा का संदेश सर्व आत्माओं को देना है और जिसके आधार पर ही मुक्ति और जीवन मुक्ति प्राप्त होती है और जीवन मुक्ति का अनुभव भी करेगी। लेकिन हमारा प्रश्न ये उठता है, यानी कि मैं अपने लिए ये प्रश्न लूँ, क्या सर्व आत्माओं को हम परमात्मा का संदेश दे पाएंगे? क्योंकि बहुत सारी जनता है, छोटे से लेके बड़े तक, बड़े से लेके बुजुर्ग तक, तो कैसे वो पूरा हो सकता है?
भगवान ने इसमें एक साधन बताया हमें, और वो साधन हमें बताया है, एक होती वाचा सेवा।
जी।
वाचा सेवा है कि अब हम फेस टू फेस बात कर रहे हैं या एक ग्रुप में बात कर रहे हैं, हम बहुत बड़ी सभा को संबोधित कर सकते हैं।
जी।
तो हम हज़ार, दो हज़ार, आज मीडिया है, इंटरनेट है, तो हम एक साथ हज़ारों को संदेश दे सकते हैं।
हम्म।
एक साथ ये कार्यक्रम सैकड़ों, हज़ारों, लाखों लोग देख सकते हैं। तो एक तो ये सेवा है, परंतु संसार की करोड़ों की जनता और वहाँ तक ये संदेश पहुँचे तो उसके लिए संदेश क्या देना है?
जी।
संदेश ये देना है कि परमात्मा इस धरती पर शांति स्थापन करने वाला है, वो सुखदाता है, वो शांति दाता है।
हम्म।
तो उस एनर्जी को फील कर पाएँ, ये हम फिर मनसा सेवा कर सकते हैं।
हम्म।
और मनसा सेवा से भी संदेश देना इतना कारगर होता है कि लोग आकर एक्सपीरियंस बताते हैं कि जिन्होंने कभी पहले आकर ज्ञान नहीं लिया, पर जब फर्स्ट डे आते हैं तो उनको लगता है तो सुना हुआ है, इनको कहीं देखा हुआ है या आपसे हम पहले मिले हुए हैं।
हाँ। हम्म,
फीलिंग ऐसे आने लगती है क्योंकि उन आत्माओं को कितनी बार मन से याद किया होगा, मन से मैसेज दिया होगा। इसलिए मनसा सेवा भी बहुत कारगर है।
हम्म।
तो वाचा सेवा, कर्मणा सेवा, मनसा सेवा, ये ऐसी सेवाएं परमात्मा ने बताई है कि आप दुनिया की हर आत्मा को संसार के किसी भी भूखंड पर जाकर आप वो वाइब्रेशन दे सकते हैं।
इसी के साथ एक प्रश्न ये उठता है कि अभी हाल ही में मुरली में ये कहा था कि कुछ जो मेरे बच्चे हैं वो ज्ञान प्राप्त करेंगे, लेकिन वो मुझे छोड़कर भी चले जाएंगे, मैं उनको नहीं भूलूंगा। यहाँ पे क्या कहना चाहेंगे आप?
परमात्मा पिता है और बच्चा नटखट भी हो, बच्चा कहीं दूर चला जाए तो भी माँ बाप कहाँ भूलते हैं। अच्छा, बच्चा खो जाए, गुम हो गया, तो भी ढूंढ के कौन लाता है?
हम्म।
माँ बाप ही ढूंढते हैं, बच्चा नहीं ढूंढ पाता है।
हम्म।
तो इसीलिए भगवान नहीं भूलता है, चाहे संसार में, मतलब संसार के आकर्षण कहीं आकर्षित कर गए या इस ज्ञान से ज़्यादा उन्हें प्रभावशाली वो लगे तो शायद कुछ समय वो ज्ञान में ना आए, परंतु उनके अंदर वो ज्ञान का बीज है तो वो भूल नहीं सकते, वो भी एक समय पर आकर लौट कर यहीं आते हैं।
हम्म। हम्म।
परंतु पिता है वो, इसीलिए वो ख्याल रखता है। वो जैसे भी लाइफ में जो भी है, बच्चा तो मेरा ही है, तो भगवान उसे अपना बच्चा मानकर हर जगह फिर भी सुरक्षित, शांत, अच्छा रखता ही है, यानी उसको फिर ले आता है।
जी, आपकी ये बातें समय अब मुझे इजाज़त नहीं देता है, तो मैं चाहूँगी कि आप इसी तरह से ज्ञान का खजाना हमारे दर्शकों को देते रहें और हमारे इस कार्यक्रम में आते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम के लिए। मित्रों, आज हमने बातें हमारे काम की में ये सीखा कि योगी और योगी जीवन कैसे जीना है। मुझे उम्मीद है कि आप हमारी इन बातों को सुन रहे हैं और साथ ही साथ अपने जीवन में अमल भी कर रहे हैं। अगली कड़ी में फिर से एक नए मेहमान के साथ आपके समक्ष फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।